विचार लो कि मर्त्य हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यूँ मरो कि याद जो करे सभी। अर्थात यहाँ पर कवि कहते हैं कि जो मनुष्य का शरीर है वो मर्त्य है, मीन्स मरणशील है। तो वो ये कहते हैं कि विचार कर लो कि तुम जो है, तुम्हारा जो शरीर है वो अमर नहीं है। न मृत्यु से डरे डरो कभी, और तुम मृत्यु से कभी मत डरो। मरो परंतु ऐसे मरो कि आपको हमेशा सभी लोग याद रखें। आपको आ, कोई भी व्यक्ति अमर नहीं है, लेकिन आपकी मृत्यु ऐसी हो कि आपको सभी लोग याद रखें। कोई न यूँ समृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही की जो जिया न आपके लिए। यहाँ पर ये कहते हैं कि दूसरे के लिए जीने वाला व्यक्ति कभी नहीं मरता और उसकी मृत्यु कभी भी बेकार नहीं जाती। और जो व्यक्ति किसी के लिए कुछ भी नहीं करते हैं, वृथा का मतलब है बेकार, वो उसका जीना और मरना दोनों ही बेकार है। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। यहाँ पर ये कहते हैं जो व्यक्ति दूसरे के लिए जीता है वो मनुष्य की तरह मनुष्य है, और जो व्यक्ति किसी के बारे में नहीं सोचता, सिर्फ आप अपने बारे में सोचता है, वो पशु प्रवृत्ति, उसकी जो मन है वो पशु के समान है। सच्चा मनुष्य वही है जो मनुष्य के लिए जीता है और मरता है।
इसलिए कवि इन पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहते हैं कि हमें ऐसे काम करने चाहिए जो हमें दूसरे हमें याद रखें। साथ ही यह भी एहसास होना चाहिए कि हम अमर नहीं हैं, इससे हमारे अंदर से मृत्यु का भय चला जाता है। अब चलिए दूसरा पैराग्राफ देखते हैं।
उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। यहाँ पर व्यक्ति उदार करता है, किसी के लिए कोई कार्य करता है, उसका बखान मीन्स उसकी जो बड़ाई जो है सरस्वती माँ भी करती है। उसी उदार से धरा जो पृथ्वी भी है वो धन्य हो जाती हैं और अपने आप को धन्य मानती हैं। कृतार्थ भाव मानती मीन्स अपने आप को वो धन्य मानती हैं। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति गूंजती। यहाँ पर ये कह रहा है कि जो व्यक्ति दूसरे के लिए सोचता है और कार्य करता है उसका कीर्ति मीन्स उसका जो फेमस है, उसकी जो गूंज है वो पूरे चारों तरफ उसकी कीर्ति जो है वो गूंजती है। तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती, और पूरा जो विश्व है उसके उदारता को पूजा करता है। अखंड आत्म भाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। यहाँ पर यह कहता है कि जो व्यक्ति मनुष्य के लिए अपने जीवन को बलिदान कर देता है या दूसरे के दूसरे के जीवन को ज़्यादा महत्व देता है अपने से, और वो व्यक्ति जो विश्व में असीम मतलब पूरा भरपूर आत्मभाव मीन्स आत्मीयता को, अखंड मीन्स न टूटने वाला भाईचारा को विश्व में भर देता है कि बड़ाई सरस्वती माँ करती हैं, धरती उसके कृतार्थ को मानती है और सभी सजी की कीर्ति की गान गाते हैं और पूरी सृष्टि।